Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda247 में आपका स्वागत है। बच्चों, हम लोग एमसीक्यूज की प्रैक्टिस यहाँ पर कर रहे हैं, बहुत ढेर सारे एमसीक्यूज हम लोग यहाँ पर करते हैं। तो अब हम लोग शुरू करते हैं अपनी क्लास को और देखते हैं कि आज हम लोग क्या खास करने वाले हैं। उससे पहले आप लोग, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे ढंग से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो जल्दी से एक बार आप लोग सब लोग जुड़ जाइए और फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास में आज बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। आपको मालूम है कि हम लोग चार सब्जेक्ट को लेकर एक साथ चलते हैं, जिसमें आपका animal husbandry, dairy science और एक्सटेंशन और horticulture के क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर करते हैं। बहुत मज़ेदार क्लास होती है। तो क्लास को शुरू करने से पहले जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। क्लियर है? आगे बात करेंगे अड्डा 24/7 का मोबाइल ऐप। तो अड्डा 24/7 का आप लोग मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड करें। क्यों? क्योंकि जब भी आपको यहाँ पर कोई ऑफर्स आते हैं तो अड्डा 24/7 के मोबाइल ऐप पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे यहाँ पर क्या होने वाला है। चलिए, very good afternoon Arushi, very good afternoon Shiva, very good afternoon Rachna. तो बच्चों पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन कह रहा है which of the following is used for curing high blood pressure. कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा हाई ब्लड प्रेशर को क्योर करने का काम करता है। Very good afternoon Riya, very good afternoon Bhumika. चलिए बच्चों, बहुत मजेदार क्वेश्चंस होने वाले हैं। क्वेश्चंस आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं और जल्दी से आप लोग जवाब देना स्टार्ट करिए। चलिए, हेलो हर्ष, कैसे हैं आप सब लोग? बहुत अच्छे होंगे उम्मीद करते हैं हम। चलिए, तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following is used for curing high blood pressure. पहला है रिवोल्फिया सर्पेंटिना, दूसरा है आपका कैथरेंथस एल्बा, तीसरा है एलोवेरा और चौथा है आपका सोइटस स्पेसियोसस। चलिए क्या होगा, कौन आपका ब्लड प्रेशर को क्योर करने का काम करता है? <coughs> चलिए जल्दी से जवाब दीजिए, कुछ लोगों के जवाब आ रहे हैं, देखते हैं कि क्या होगा सही जवाब। क्वेश्चन बहुत सरल है, अगर आप देखेंगे, थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे, अगर आपने थोड़ा भी पढ़ा है, थोड़ा भी आपको मेडिसिनल, ये आपका जो क्वेश्चन है वो मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट से है। किससे है? मेडिसिनल और एरोमेटिक प्लांट से है। तो आपका अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है तो आपको वहां से देखने को मिल जाएगा। चलिए, वेरी गुड आफ्टरनून शुभम। चलिए क्या होगा इसका सही जवाब? बिल्कुल सही जवाब है रिवोल्फिया सर्पेंटिना। अब जल्दी से एक बात बता दो कि इसका कॉमन नेम क्या होगा। आप लोगों ने रिवोल्फिया सर्पेंटिना तो बता दिया, रिवोल्फिया सर्पेंटिना किसका कॉमन नेम होता है, यानी कि इसका जो नॉर्मल नेम है, कॉमन नेम है, वो क्या होता है? चलिए, तो रिवोल्फिया सर्पेंटिना का कॉमन नेम क्या होगा, किसको कहते हैं?
चलिए किसको कहते हैं? बहुत अच्छी बात है, जो रोवोल्फिया सर्प, सर्पेंटिना होता है वो जो आपका सर्पगंधा होता है, क्या होता है? सर्पगंधा होता है, उस सर्पगंधा को रोवोल्फिया सर्पेंटिना कहते हैं। चलिए चलिए हाँ बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है Phomopsis blight is a major disease of, कह रहा फोमोप्सिस ब्लाइट किसका मेजर डिजीज होता है? पी का, ब्रिंजल का, टोमेटो का या फिर none of the, none of these का। कह रहा फोमोप्सिस ब्लाइट किसका मेजर डिजीज होता है? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा है, क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में बनता भी है, तो ऐसे ही क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर करते हैं जो आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। तो पूछ रहा है Phomopsis blight is a major disease of, यानी कि फोमोप्सिस ब्लाइट आपका किसमें लगता है? पी में, ब्रिंजल में, टोमेटो में या फिर नन ऑफ these में। तो किसमें लगता है? चलिए बहुत बढ़िया बात है, आप लोग बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं, लग रहा है कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं, मेहनत के साथ तैयारी कर रहे हैं। चलिए बहुत अच्छी बात है। हाँ किसमें लगता है? ब्रिंजल में लगता है फोमोप्सिस ब्लाइट आपका बहुत इंपॉर्टेंट डिजीज होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा which one of the following is not a food preservative, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं होता है। चलिए कह रहा है कि which one of the following is not a food preservative, glacial acetic acid, benlate, KMS या फिर सोडियम बेंजोएट। कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं है। क्वेश्चन बहुत प्यारा है, कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं होता है। चलिए क्या है सही जवाब, जल्दी से बताओ कि कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं है। क्वेश्चन का थोड़ा सा स्टैंडर्ड अच्छा है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो क्वेश्चन में आपको जवाब मिल जाएगा कि क्या कह रहा है, कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं होता है। <coughs> चलिए क्या होगा इसका सही जवाब, कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव नहीं होता है। बहुत सारे बच्चे हैं जो बेनलेट को बता रहे हैं। चलिए किसको? बेनलेट को बता रहे हैं, ज़्यादातर सभी लोग बेनलेट को बता रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। ये जो तीनों हैं बेनलेट के अलावा जो आपके तीनों हैं ये आपके फूड प्रिजर्वेटिव में यूज़ किए जाते हैं, सिर्फ बेनलेट ही आपका है जो फूड प्रिजर्वेटिव में यूज नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा thrips are a major insect of the vegetable. कह रहा थ्रिप्स जो आपका होता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वेजिटेबल, मतलब किस में सबसे ज्यादा लगता है, यानी कि किस क्रॉप का मेजर इंसेक्ट आप कह सकते हैं। किस क्रॉप का होगा? टोमेटो का, कैबेज का, ऑनियन का या फिर ब्रिंजल का। किसका होगा थ्रिप्स जो आपका है, किसका मेजर इंसेक्ट होता है? <coughs> चलिए किसका होगा? क्वेश्चन बहुत प्यारा है, और ऐसे ही क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। आज के भी क्वेश्चन बहुत कठिन नहीं है, एवरेज क्वेश्चन रखे गए हैं ताकि आप लोग क्या, कल तो आप लोग डिप्रेशन में आ गए थे, ऐसा लग रहा था कि कल क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो रहे हैं। चलिए, कुछ लोग टोमेटो बता रहे हैं, कुछ लोग ओनियन बता रहे हैं, देखते हैं क्या होगा सही जवाब। तो किसका होता है? तो जो ओनियन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। सबसे ज़्यादा समस्या जो होती है, सबसे मेजर प्रॉब्लम जो क्रिएट करता है थ्रिप्स, वो किसमें करता है? ऑनियन में क्रिएट करता है। किसमें? प्याज में आपका क्रिएट करता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following medicinal plant is called Indian gooseberry. कह रहा किस मेडिसिनल प्लांट को इंडियन गूजबेरी कहा जाता है? <clears throat> चलिए, ये भाई साहब एक हैं, देखो इतनी बार सी लिखा है तो इन्होंने ही पूरा चैट का बॉक्स भर दिया है। कौन है भाई साहब ये? महाकाल शुभम पटेल। अरे भैया एक बार लिखो या दस बार लिखो, जवाब तो वही होगा, जवाब तो नहीं बदल जाएगा। जवाब अगर ऑनियन है तो ऑनियन ही रहेगा, चाहे आप एक बार कमेंट करो या दस बार करो या पूरा कमेंट से चैट बॉक्स ही भर दो। चलिए जल्दी से बताओ, करा which one of the following is, which one of the following medicinal plant is called Indian gooseberry. पहला ऑप्शन है अर्जुना, आंवला, बहेरा या फिर हरार। किसको इंडियन गूजबेरी कहते हैं? चलिए किसको कहते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। किसको कहते हैं इंडियन गूजबेरी? चलिए किसको कहते हैं? हाँ तो जल्दी से बताओ। कुछ लोगों ने जवाब दिया है, आंवला बता रहे हैं, सभी लोग बता रहे हैं, कुछ लोग अम्बेलिका ऑफिसिनैलिस कह रहे हैं, तो बिल्कुल सही बात है, आंवला का ही वैज्ञानिक नाम होता है अम्बेलिका ऑफिसिनैलिस। क्या? चलिए बिल्कुल सही बात है, आंवले को ही इंडियन गूजबेरी कहते हैं, मेडिसिनल में यूज किया जाता है। आपको पता है क्या बनाया जाता है इससे, आंवले से क्या बनाया जाता है? चलिए क्या बनाया जाता है? एक मेडिसिन बनाई जाती है, उसका क्या नाम होता है? चलिए जल्दी बताइए क्या होता है उसका नाम। Which of the following in which of the following enhance seed germination? कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा केमिकल सीड जर्मिनेशन को इनहेंस करता है? पैक्लोब्यूट्राजॉल करता है, जिब्रेलिक एसिड करता है, नेफ्थलीन एसिडिक एसिड करता है या फिर बेंजिल एडेनिन करता है। चलिए कौन सा करता है सीड जर्मिनेशन को इनहेंस? मैंने सीड, मैंने पूछा है मेडिसिन बनाई जाती है, मुरब्बा तो अलग बात है, मुरब्बा तो बनाया ही जाता है, मैंने मेडिसिन पूछी है क्या बनाया जाता है। चलिए चलिए क्या होगा? Which of the following enhance seed germination? कह रहा कौन सा सीड जर्मिनेशन को इनहेंस करेगा, यानी कि सीड जर्मिनेशन को बढ़ाने का काम करता है। क्या काम करता है? कौन काम करता है सीड जर्मिनेशन को बढ़ाने का? तो जो आपका जिब्रेलिक एसिड होता है वो सीड जर्मिनेशन को बढ़ाने का काम करता है, यानी कि सीड जर्मिनेशन को इंप्रूव करता है। क्या? सीड जर्मिनेशन को इंप्रोवाइज करता है। हाँ बहुत अच्छी बात है। चलिए कुछ लोग ए ऑप्शन भी बताए हैं, जो जी ए बताए हैं बिल्कुल सही जवाब दिए हैं।
कह रहा following is recommended for maintaining freshness in cut leafy vegetable. कह रहा निम्नलिखित में से किसका यूज किया जाता है जो कट लीफी वेजिटेबल्स होती हैं उनमें फ्रेशनेस को मेंटेन रखने के लिए। चलिए, च्यवनप्राश और त्रिफला, बिल्कुल सही जवाब दिया है। आंवले से क्या बनता है? च्यवनप्राश बनता है, और त्रिफला चूर्ण जो होता है वो किससे बनता है? आंवले से बनता है, इसीलिए उसकी मेडिसिनल वैल्यू होती है। ठीक है, चलिए कह रहा following is recommended for maintaining freshness in cut leafy vegetable. कह रहा जो कट लीफी वेजिटेबल होती हैं उनकी जो फ्रेशनेस होती है यानी कि जो ताजगी होती है उसको मेंटेन रखने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? साइटोकाइनिन का करेंगे, एबीए का करेंगे, ऑक्सिन का करेंगे या फिर जिब्रेलिन्स का करेंगे, किसका करते हैं? चलिए चलिए किसका कहते हैं? तनुजा कह रही हैं ये नहीं पता, कोई बात नहीं, हम बताएंगे, हम यहाँ पर खड़े हैं तो हम आपको बताएंगे क्या होगा। साइटोकाइनिन, कुछ बच्चे जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। क्या होता है साइटोकाइनिन जो आपका होता है वो फ्रेशनेस को मेंटेन रखने के लिए यूज किया जाता है। क्लियर है? चलिए, एबीए आपका होगा नहीं, ठीक है, ऑक्सिन आपका होगा नहीं, जिब्रेलिन आपका होगा नहीं, तो ऐसे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि साइटोकाइनिन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऑक्सिन्स नहीं होता है, ऑक्सिन बच्चे ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए होता है, ना कि फ्रेशनेस को मेंटेन करने के लिए। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा which of the following can be used in crop regulation of guava. कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल करते हैं क्रॉप रेगुलेशन में, यानी कि गुआवा की जब हम क्रॉप रेगुलेट करते हैं तो क्रॉप रेगुलेशन में किस केमिकल का इस्तेमाल करते हैं? एनएए का, एथेफॉन का, आईबीए का या फिर जीए का, किसका इस्तेमाल करते हैं गुआवा में? चलिए किसका इस्तेमाल करते हैं गुआवा में क्रॉप रेगुलेशन के लिए? चलिए किसका करेंगे इस्तेमाल? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एथेफॉन का, एनएए का, आईबीए का या फिर जिब्रेलिक एसिड का, निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल किया जाता है क्रॉप को रेगुलेट करने में? ये मैंने आपको बताया है, पढ़ाया भी है, जब मैंने क्रॉप आपकी पढ़ाई थी फाउंडेशन वाली क्लासेस में, तो वहां पर इस बारे में हमने डिस्कशन किया था। क्रॉप को रेगुलेट करने की जब बात की जा रही थी तो किसका इस्तेमाल करते हैं? हाँ बिल्कुल सही बात है, कुछ लोग एथेफॉन बता रहे हैं, तो एथेफॉन नहीं होगा बच्चे, क्या होगा? नेफ्थलीन एसिटिक एसिड आपका इस्तेमाल किया जाता है क्रॉप को रेगुलेट करने के लिए। किसके? क्रॉप को रेगुलेट करने के लिए नेफ्थलीन एसिटिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा which of the following medicinal plant is called as Indian ginseng. कह रहा है निम्नलिखित में से किस मेडिसिनल प्लांट को इंडियन जिनसेंग कहते हैं?
चलिए, कह रहा है निम्नलिखित में से किस प्लांट को इंडियन जिनसेंग कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? एजेडिरास्टा इंडिका को कहते हैं, विथिया सोमनीफेरा को कहते हैं, या फिर हेमीडेस्मस इंडिकस को कहते हैं, या फिर सिफेलिस आइपेसिकुन्हा को कहते हैं। चलिए, किसको कहते हैं इंडियन जिनसेंग? किसको कहा जाता है इंडियन जिनसेंग? देखो बबलू कह रहे हैं नीम को कहा जाता है, नीम को इंडियन जिनसेंग कहा जाता है। चलिए देखते हैं भैया, सब सबको सिर्फ नीम का ही नाम पता है कि अजेडिरास्टा इंडिका किसका साइंटिफिक नेम है, नीम का है, तो नीम को ही इंडियन जिनसेंग कह देंगे। चलिए <coughs> किसको कहते हैं इंडियन जिनसेंग? अच्छा क्वेश्चन है। चलिए, कुछ लोगों के जवाब लग रहा है कि सही आ रहे हैं, कुछ लोगों के जवाब हैं जो क्या हैं, गलत भी आ रहे हैं। चलिए देखते हैं अभी किसका जवाब सही होगा। चलिए, हाँ बिल्कुल सही बात है, सुप्रिया बता रही हैं, रिया बता रही हैं, और चलिए हाँ बिल्कुल सही बात है, किसका? विथिया सोमनीफेरा, यानी कि जिसको अश्वगंधा कहते हैं, अश्वगंधा को ही क्या कहा जाता है? इंडियन जिनसेंग कहा जाता है। किसको? अश्वगंधा, विथे, विथिया, विथेनिया सोमनीफेरा जो आपका होता है उसको ही क्या कहते हैं? इंडियन जिनसेंग कहा जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा which one of the following alkaloid from dhatura is used in the relief of withdrawal symptoms of morphine and alcohol addiction. कह रहा है कि जब कोई, देखो क्वेश्चन बड़ा है, साधारण भाषा में बात करते हैं, कह रहा है जब कोई नशा कर लेता है किसका? मॉर्फिन का और अल्कोहल का, तो कह रहा है जब कोई नशा कर लेता है मॉर्फिन का और अल्कोहल का, तो उस नशे को उतारने के लिए धतूरा के किस एल्कलॉइड का यूज किया जाता है? चलिए, किसका यूज किया जाता है? साधारण सी भाषा में हम अभी बात कर रहे हैं। कह रहा है कि अगर कोई अल्कोहल और मॉर्फिन ले लेता है तो उस अल्कोहल और मॉर्फिन के जो नशा है उसको उतारने के लिए, यानी कि सिम्टम्स को क्या करने के लिए, कम करने के लिए धतूरा के किस एल्कोलाइड का इस्तेमाल किया जाता है। धतूरा का वैज्ञानिक नाम आपको पता होगा, धतूरा फिस्टोसा, फिस्ट, धतूरा फिस्टोसा कहते हैं। और कह रहा है कौन सा एल्कोलाइड इसका यूज किया जाता है? हायोसाइन, एट्रोपिन या फिर मेटोलिडीन या फिर हायोसाइमिन। चलिए, कौन सा एल्कोलाइड यूज किया जाता है? <clears throat> चलिए, कौन सा एल्कोलाइड यूज किया जाता है? धतूरा में कोई ऐसा नहीं है एक ही एल्कोलाइड पाया जाता है, धतूरा में कई एल्कोलाइड्स पाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, जल्दी से बताओ। इसका जवाब लगता है आप लोगों को नहीं पता है, इसलिए क्या है, कमेंट्स आपके स्लो हो गए। देखो कम से कम यहीं पे तुक्का लगाने की प्रैक्टिस कर लो कि शायद तुक्का मारने से क्या हो जाए, सही हो जाए।
क्या होगा सही जवाब? तो सही जवाब होगा हायोसाइमिन। कौन सा? हायोसाइमिन का इस्तेमाल किया जाता है सिम्टम्स जो होते हैं मार्फिन और अल्कोहल के, उन सिम्टम्स को विड्रॉ करने के लिए। इसीलिए मैंने कहा था धतूरा में और भी एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं, जरूरी नहीं है कि क्या एट्रोपाइन आपका किसमें पाया जाता है, बेलेडोना में पाया जाता है। बेलेडोना एट्रोपा उसका वैज्ञानिक नाम होता है, तो बेलेडोना में एट्रोपाइन पाया जाता है। आप लोगों को एट्रोपाइन सरल दिखा तो एट्रोपाइन पे ही मार दो टिक, हो जाएगा। देखेंगे ऊपर वाला खुद ही सही करेगा। क्या करेगा? ऊपर वाला खुद ही देखेगा सही है कि गलत है। तो हायोसाइमिन आपका होता है, ध्यान रखना इस बात को। क्लियर है? चलिए, which of the following insect are not pest of apple, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से इंसेक्ट जो होते हैं वो आपके क्या होता है, वो आप कह रहा which one of the following insect are not pest of apple, कह रहा है कौन सा इंसेक्ट एप्पल का पेस्ट नहीं है, नॉट लगा है, ध्यान रखना। चलिए एक का ही सही था। चलिए जिसने तुक्का लगाया बहुत जबरदस्त सोच समझ कर लगाया होगा कि कोई डी ऑप्शन पे नहीं जा रहा है, चलो हम ही डी ऑप्शन पर चले जाते हैं। जब भी तुक्का लगाना हुआ करे हमेशा बी के नीचे वाले ऑप्शन की तरफ बढ़ा करो, सी और डी की तरफ जाया करो कि या तो सी होगा, मोस्ट ऑफ the, बहुत रेयर केस में डी ऑप्शन आपका सही होता है। चलिए कह रहा है tent caterpillar, San Jose scale, woolly aphid या फिर सूट गाल मेकर, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा एप्पल का पेस्ट नहीं होता है। चलिए कौन सा एप्पल का पेस्ट नहीं होगा, जल्दी से बताओ कौन सा है जो एप्पल का पेस्ट नहीं होगा। चलिए कौन सा एप्पल का पेस्ट नहीं होगा, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए बच्चों क्लास अगर अच्छी लग रही हो तो क्लास को लाइक और शेयर जरूर क्या करो, क्या क्लास को लाइक और शेयर जरूर क्या करो, लाइक करने में कंजूसी मत क्या करो। चलिए क्या होगा, सूट गाल मेकर जो होता है वो एप्पल में नहीं लगता है, क्योंकि एप्पल में सूट गाल मेकर नहीं लगता है। बाकी ये आपका कैटरपिलर, सैनजोज स्केल और वूली एफिड, ये तो दोनों बहुत फेमस हैं, तो ये तो दोनों आपको पता ही होंगे। कैटरपिलर भी लगता है और हाँ बी और सी को छोड़कर अब ए और बी बचे, तो ए और बी में आप सोच लो क्या लगेगा, गाल मेकर एप्पल में नहीं लगता है। क्लियर है? चलिए which one of the following is a day neutral vegetable, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा डे न्यूट्रल वेजिटेबल होता है। कौन सा होगा डे न्यूट्रल वेजिटेबल? रेडिश होगा, स्पाइनिच होगा, टोमेटो होगा या फिर स्वीट पोटैटो होगा। <coughs> चलिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा डे न्यूट्रल वेजिटेबल होता है। चलिए क्या होगा, कौन सा वेजिटेबल आपका डे न्यूट्रल होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ क्या होगा, कौन सा आपका डे न्यूट्रल वेजिटेबल होता है? रेडिश, स्पाइनिच, टोमेटो या फिर स्वीट पोटैटो।
चलिए क्या होगा, बिल्कुल सही बात है, टोमेटो जो आपका होता है वो डे न्यूट्रल प्लांट होता है, तो आप चाहे उसको डे न्यूट्रल प्लांट कह दो या डे न्यूट्रल वेजिटेबल कह दो, क्योंकि होता तो वेजिटेबल है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा in potato tuberization does not occur at a temperature above. कह रहा है कि पोटैटो में जो ट्यूबराइजेशन है वो क्या होगा, नहीं होगा, और जब तापमान आपका कितने टेम्परेचर से ऊपर चला जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। कह रहा है कि in potato tuberization does not occur at a temperature above, जब तापमान कितने से अधिक हो जाएगा तो ट्यूबराइजेशन की जो प्रोसेस है वो नहीं होगी। 25 डिग्री सेंटीग्रेड से, 30 डिग्री सेंटीग्रेड से, 20 डिग्री सेंटीग्रेड से, या फिर 15 डिग्री सेंटीग्रेड से। IFFCO AGT pre cut off क्या रहेगी? अब बच्चे क्या रहेगी कट ऑफ, इसका तो अंदाजा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज अगर क्लियर होती हैं तो कट ऑफ लगाना थोड़ा सा आसान हो जाता है। जब नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होती हैं तो जवाब देना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। देखो अभी भी इस क्वेश्चन मैंने पूछा है, ये क्वेश्चन मैं एक बार और करवा चुका हूं, फिर भी आंसर्स में बहुत वेरिएबिलिटी देखने को मिल रही है। क्या आंसर्स में बहुत वेरिएबिलिटी देखने को मिल रही है? और ये क्वेश्चन बच्चे बहुत बार पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में। कोई 30 डिग्री कह रहा है, कोई 25 डिग्री कह रहा है, कोई 20 डिग्री कह रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में बहुत वेरिएबिलिटी है, ऐसा नहीं है, आपको ध्यान रखना है। इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब कुछ लोग ही देख रहे हैं, बहुत लोग गलत कर रहे हैं इसका जवाब। चलिए जल्दी से सोच समझकर जवाब देना, क्या होगा इसका सही जवाब। हाँ, शिवा ने क्या दिया है, 130 बटे 150। ये क्या है भाई, 130 बटे 150 में तो क्या हो जाएगा, कहानी खत्म हो जाएगी, कुछ बचेगा ही नहीं। चलिए क्या होगा, मैंने आपको बताया है ट्यूबराइजेशन की प्रोसेस कब स्टॉप हो जाएगी, जब टेम्परेचर आपका कितना हो जाएगा, जब टेम्परेचर आपका 20 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो जाएगा तो ट्यूबराइजेशन की जो प्रोसेस है वो क्या हो जाएगी, वो आपकी स्टॉप हो जाती है। क्या हो जाती है, हाँ देखो भूमिका का जवाब सही है। हाँ 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर जैसे ही आप जाएंगे, हाँ 20 के ऊपर जैसे ही टेम्परेचर बढ़ने लगेगा वैसे ही आपका ट्यूबराइजेशन की प्रोसेस स्टॉप होने लगेगी। 20 से कम तापमान रहेगा, ट्यूबराइजेशन आपका सबसे अच्छा रहेगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, which of the following vegetable is not transplanted. कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी वेजिटेबल है जो वो जो ट्रांसप्लांटेड IFFCO AGT का कटा रिजल्ट चलिए कोई बात नहीं, मुझे लगा कि इतना टेम्परेचर कैसे हो जाएगा, इतने टेम्परेचर में तो कहानी खत्म हो जाएगी। चलिए हाँ, कह रहा है which one of the following vegetable is not transplanted. कह रहा है कौन सा वेजिटेबल ट्रांसप्लांटेड नहीं होता है। हाँ 20 डिग्री, सुप्रिया बड़ा कंफ्यूजन में लग रही हैं। 20 डिग्री बच्चे यही होता है, जैसे ही तापमान 20 के ऊपर जाता है ट्यूबराइजेशन की जो प्रोसेस है वो स्लो होने लगती है, यानी कि स्पीड जो है वो कम हो जाती है। क्लियर है? चलिए इसमें बताइए क्या कॉलीफ्लावर होगा, टोमेटो होगा, रेडिश होगा या फिर ब्रिंजल होगा? कौन सा ट्रांसप्लांटेड वेजिटेबल नहीं है? सर अट्ठाईस के ऊपर। चलिए क्या होगा सही जवाब? हाँ बिल्कुल सही बात है, क्या होगा? तो जो रेडिश आपकी होती है वो ट्रांसप्लांटेड वेजिटेबल नहीं है, बाकी कॉलीफ्लावर, टोमेटो और ब्रिंजल को आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए बच्चों क्लास अच्छी लग रही हो तो क्लास को लाइक और शेयर जरूर करें, आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं। Which of the following vegetable is not pungent when cooked? कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी वेजिटेबल है? देखो कंफ्यूज मत हो, मैंने आपसे कहा कि जो बेस्ट टेम्परेचर होता है ट्यूबराइजेशन के लिए वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होता है। कितने? 20 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होता है। सबसे अच्छा टेम्परेचर होता है ट्यूबराइजेशन के लिए 18 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना? 18 डिग्री सेंटीग्रेड आपका सबसे अच्छा होता है ट्यूबराइजेशन के लिए। जैसे ही टेम्परेचर 20 डिग्री के ऊपर बढ़ता है वैसे ही ट्यूबराइजेशन की जो प्रोसेस है वो क्या होने लगती है, धीरे धीरे कम होने लगती है। और बाद में अगर टेम्परेचर आपका 25-28 से ऊपर निकल जाता है तो फिर क्या हो जाता है, तो बिल्कुल ही ट्यूबर नहीं बनते हैं। तो 20 के ऊपर जैसे बढ़ेगा टेम्परेचर, ट्यूबर क्या होंगे, ट्यूबराइजेशन की प्रोसेस स्लो हो जाएगी। इसलिए कंफ्यूज मत रहो, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के दोबारा पूछा है, क्यों? क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, आप लोग बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं। क्लियर है? तो ऐसे कंफ्यूजन में मत रहा करो, ठीक है। चलिए तो इसका सही जवाब क्या होगा, देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। इसमें हम लोग बात कर रहे थे, कंफ्यूजन अगर आप लोग रखोगे तो आपकी दिक्कत है। मैंने क्वेश्चन इसलिए इसको रिपीट किया है क्योंकि पिछली बार भी हम इस क्वेश्चन को यहां पर कर चुके हैं। इसका सही जवाब होगा आपका लेट्यूस। क्या होगा? लेट्यूस जो आपका होता है उसमें कुकिंग होने के बाद पंजेंसी जो है वो नहीं रहती है, यानी कि पंजेंट फिर वो नहीं रहता। क्लियर है? चलिए एएफओ में आया था क्वेश्चन, हाँ आप समझ लो एएफओ में आया था, तो क्वेश्चन आपके कैसे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा PPL is a variety of, किसकी वैरायटी होती है पीपीएल? मटर की, टोमेटो की, ब्रिंजल की या फिर बेर की, किसकी वैरायटी होती है? चलिए नंदनी कह रही हैं कंफ्यूज कर दिया सर जी, किस बात के लिए कंफ्यूज हो गए बच्चे? चलिए किस बात के लिए कंफ्यूज हो गए हो, इसका जवाब दो। कह रहा PPL is a variety of, PPL किसकी वैरायटी होती है?
चलिए, किसकी वैरायटी होती है? सिलेबस डिटेल, अरे किस बात का सिलेबस डिटेल ये तो बताओ, सिलेबस किसका, एफसीआई का, इफ्को का, किसका सिलेबस? चलिए, पीपीएल किसकी वैरायटी है? पीपीएल का पूरा मतलब होता है पूसा पर्पल लॉन्ग। अब आप समझ गए होंगे किसकी वैरायटी है पीपीएल। तो पीपीएल आपकी किसकी वैरायटी है? हाँ बिल्कुल सही बात है, पीपीएल आपकी ब्रिंजल की वैरायटी होती है। क्या? Pusa purple long, Pusa purple cluster, Pusa purple cluster long. Kalyani कह रही है सिलेबस, अरे बच्चे किस बात का सिलेबस ये तो बताओ, किसका सिलेबस चाहिए आपको? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा Umran is high yielding variety of, Umran किसकी हाई यील्डिंग वैरायटी होती है? चलिए उमरन किसकी हाई यील्डिंग वैरायटी होती है? बेर की, एसिड लाइम की, गुआवा की या फिर डेट पाम की। कह रहा उमरन किसकी हाई यील्डिंग वैरायटी होती है? एफसीआई का सिलेबस देखो बच्चे, एफसीआई के सिलेबस के बहुत सारे वीडियोस पड़े हैं, आप चैनल पर जाएंगे वहां पर देखेंगे एफसीआई का पूरा डिटेल सिलेबस का वीडियो पड़ा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। एजीटी में कौन से सब्जेक्ट पर फोकस करें? सारे सब्जेक्ट बच्चे आते हैं, आपके बहुत सारे क्वेश्चन हैं। यहाँ पर मैंने जो आपको horticulture कराई थी प्री में, बहुत सारे, बहुत क्या ज़्यादातर 90% क्वेश्चन ऐसे थे जो डिट्टो मैंने यहाँ पर कराए थे, वो सेम आपके देखने को वहां पर मिले थे। चलिए तो क्या होगा, किसकी वैरायटी है? पूसा पर्पल, माफ करना, उमरन जो आपकी होती है बेर की वैरायटी होती है। किसकी? बेर की वैरायटी होती है। चलिए कह रहा horticulture has been derived from hortus which is, कह रहा horticulture शब्द जो है वो हॉर्टस शब्द से डिराइव है, और हॉर्टस शब्द किस भाषा का होता है? तो जर्मन भाषा का है, लैटिन भाषा का है, इंग्लिश का है या फिर फ्रेंच भाषा का है? किस भाषा का है? चलिए हाँ, ये क्वेश्चन तो किसी को नहीं आता होगा क्या? ये क्वेश्चन तो मुझे लगता है किसी को नहीं आता होगा। पीके कह रहे हैं यही क्वेश्चन तो बस आता है। <laughs> चलिए किस भाषा का है, तो किस भाषा से डिराइव्ड है? चलिए मुझे लगा कोई जर्मन भी लिख रहा है। चलिए किस भाषा का होता है? लैटिन भाषा का होता है। किसका? लैटिन भाषा का शब्द होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा प्रोटेक्टिव फूड इंक्लूड्स, कह रहा जो प्रोटेक्टिव फूड्स होते हैं उसमें क्या इंक्लूड किया जाता है? चलिए प्रोटेक्टिव फूड जो होते हैं उसमें क्या इंक्लूड करते हैं? फ्रूट और वेजिटेबल को, सीरियल्स को, फ्रूट्स को या फिर वेजिटेबल्स को, किसको इंक्लूड किया जाता है प्रोटेक्टिव फूड में? चलिए किसको इंक्लूड किया जाता है प्रोटेक्टिव फूड में? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ प्रोटेक्टिव फूड में किसको इंक्लूड करते हैं?
गार्डन्स लिखा है, मुझे लगा किसी ने जर्मन लिखा है, मैंने कहा इतना होशियार कौन हो गया है जो ये बता रहा है कि हॉर्टस शब्द जर्मन भाषा से लिया गया है। तो ऐसा नहीं है बच्चे, हॉर्टस शब्द आपका किससे है, लैटिन भाषा से आपका लिया गया है। चलिए, हाँ बहुत अच्छी बात है। प्रोटेक्टिव फूड क्या होते हैं, फ्रूट और वेजिटेबल्स जो होते हैं उनको एज ए प्रोटेक्टिव फूड कहा जाता है या प्रोटेक्टिव फूड में इंक्लूड किया जाता है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। कह रहा sun scald is a physiological disorder of, कह रहा सन स्कैल्ड किसका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है? सन स्केल्ड किसका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है? पोटैटो का, टोमेटो का, कैबेज का या फिर कॉलीफ्लावर का? कह रहा सन स्केल्ड किसका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है? पोटैटो, टोमेटो, कैबेज या फिर कॉलीफ्लावर। चलिए, कह रहा sun scald is a physiological disorder of, किसका होता है सन स्कैल्ड फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर? चलिए किसका है, टोमेटो का होता है। बहुत अच्छी बात है, आप लोग सब लोग सही जवाब दे रहे हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं एफसीआई की। एफसीआई का बैच आपका स्टार्ट हो रहा है तीन तारीख से, ठीक है, और अभी मैक्सिमम डिस्काउंट भी चल रहा है तो आपके प्राइस भी कम हो गए हैं। तो जो बच्चे एनरोल करना चाहते हैं एफसीआई के बैच में वो वाई चार सौ तैंतालीस, वाई फोर फोर थ्री, क्या कूपन कोड लगाना है, Y four four three coupon code आपको लगाना है। और ये आपका असिस्टेंट का बैच है, I A R I assistant का, जो आज 20 तारीख है, यानी कि आज आखिरी मौका है एनरोल करने का। आज अगर आप चाहो तो एनरोल कर सकते हो। कूपन कोड क्या लगाना है, वाई फोर फोर थ्री। आज आपका ए कोड एक्टिव है, अगर आप ए कोड इस्तेमाल करते हैं, यानी कि Y four four three A code आप इस्तेमाल करते हैं, तो आपको रोज की तुलना में, यानी कि एवरी डे की तुलना में आज आपका क्या होगा, ऑफ ज़्यादा मिलेगा, यानी कि प्राइस में ऑफ अभी किया गया है। ए कोड आपका एक्टिव है, तो अगर आप एनरोल करना चाहें, आखिरी मौका है I R I assistant के लिए, वाई फोर फोर थ्री आपको यूज करना है, Y four four three A code. अगला क्वेश्चन है, कह रहा the major activities of agricultural extension division और करा है कि agriculture extension डिवीजन जो है उसकी मेजर एक्टिविटी क्या होती है। चलिए फोर फोर इक्वल टू थ्री होता है, फोर फोर थ्री नहीं होता है, फोर फोर एट होता है। क्या होता है, फोर फोर एट होता है। लेकिन कूपन कोड क्या है, कूपन कोड है वाई फोर फोर थ्री, यानी कि चार चार और तीन। क्या चार चार और तीन होता है, ठीक है। चलिए तो Y four four three A है, अभी ऑफ है आप लोगों के लिए, मैक्स अच्छा डिस्काउंट चल रहा है, अगर इनरोल करना है तो कर लीजिए, फिर बाद में पछताओगे, कहोगे कि सर अब डबल वैलिडिटी हमें चाहिए, डबल वैलिडिटी नहीं मिल रही है, ठीक है। चलिए कह रहा है कि major activity of agricultural extension division are क्या होता है, टेक्नोलॉजी असेसमेंट, डेमोन्स्ट्रेशन या फिर कैपेसिटी डेवलपमेंट या फिर ऑल ऑफ the above. क्या होगा इसका सही जवाब? चलिए सर प्लीज आंसर बता दीजिए, किस बात का आंसर? आंसर तो बता ही रहे हैं।
चलिए क्या होगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब होगा, क्या होगा, क्या होगा इसका सही जवाब? तो इसका सही जवाब है ऑल ऑफ द एबव। क्या होगा? ऑल ऑफ द एबव होगा। कह रहा है कि major activity of agriculture extension division are, क्या होगा? चाहे आपका टेक्नोलॉजी असेसमेंट हो, यानी कि टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर हो, डिमॉन्स्ट्रेशन हो, या फिर कैपेसिटी डेवलपमेंट हो, तो वो सब क्या होते हैं, वो आपके एक्सटेंशन के रोल होते हैं। कह रहा ATARI plays the role of, क्या कह रहा ATARI plays the role of extension of research work, या फिर coordination and monitoring with headquarters, या फिर collaboration with extension extension person and farmers, या फिर ऑल ऑफ the above. कह रहा है कि अटारी का जो रो-, रोल होता है वो किस, क्या रोल प्ले करता है, इसका जवाब दो। ये क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है और ये क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा हटके है। देखें आपको अटारी का मतलब पता है कि नहीं पता है। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। चलिए क्या होगा सही जवाब। वर्मा जी लिख रहे हैं बुल हेड जो फिजियोलॉजिकल, भैया रोज का होता है, रोज का, किसका होता है? रोज का होता है बुल हेड फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए, कह रहा है कि अटारी, देखो अटारी क्या है, अटारी एक इंस्टीट्यूट है, agriculture technology applications research institute. ATARI के अंदर आपके क्या आते हैं, अटारी आपका मैनेज करता है किसको, केवीके जो होते हैं उनको देखरेख करता है, यानी कि उनमें जो टेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशंस इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनके बारे में बात करता है। तो इसका जो सही जवाब होगा, ये अटारी क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है जो भी आपके एक्सटेंशंस इंस्टीट्यूट्स होते हैं, जैसे केवीकेस होते हैं, उनके हेडक्वार्टर से क्या करता है, क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है और उनको मॉनिटर करता है, ठीक है। क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है और मॉनिटर करता है। अटारी आपके, आपने देखा होगा जोन वाइज अटारी बने होते हैं और उस जोन में कितने केवीके हैं उनकी सबकी मॉनिटरिंग और कोऑर्डिनेशन कौन करता है, अटारी करता है। क्लियर है। चलिए मॉनिटरिंग और कोऑर्डिनेशन करता है, ध्यान रखना, क्या करता है, मैनेज नहीं करता है, ठीक है। चलिए क्लियर है। चलिए शिवा कह रहे हैं क्या कार्नेशन का होता है, क्या कार्नेशन का होता है, रोज का होता है बच्चे। बुल हेड जो है वो रोज का होता है, किसका, रोज का होता है, ठीक है, किसका होता है, रोज का होता है।
कार्नेशन में कैलेक्स स्प्लिटिंग होती है, रोज का होता है और किसकी वजह से होता है? कार्बोहाइड्रेट डिफिशियंसी या फिर स्टारवेशन की वजह से होता है। चाहे स्टारवेशन कह लो चाहे कार्बोहाइड्रेट डिफिशियंसी कह लो, ठीक है, कंफ्यूज मत हो सिवा, रोज का होता है, ठीक है बच्चे, किसका होता है? रोज का होता है, इसी को बेंट नेक भी कहते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा Sevagram project was started by and in the year. कह रहा सेवाग्राम प्रोजेक्ट जो होता है वो आपका कब स्टार्ट किया गया था? तो महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था उन्नीस सौ उनचास में, रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ बयालीस में, या फिर महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ तैंतीस में, या फिर रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ बत्तीस में। चलिए कब स्टार्ट किया था सेवाग्राम प्रोजेक्ट जो आपका है, कब स्टार्ट किया गया था? महात्मा गांधी ने तो स्टार्ट किया था, ये तो आपको पता है। ईयर बताओ कब स्टार्ट किया गया था, किस ईयर में स्टार्ट किया गया था? चलिए किस ईयर में स्टार्ट किया गया था, किस ईयर में स्टार्ट किया गया था आपका सेवाग्राम प्रोजेक्ट? चलिए जल्दी से बताइए किस ईयर में स्टार्ट किया गया था। चलिए किस ईयर में स्टार्ट किया गया था? सही जवाब क्या होगा? ये है आपका 1933, महात्मा गांधी 1933 में स्टार्ट किया गया था। कब? 1921 लिख रहे हैं, 1921 तो ऑप्शन में ही नहीं है। क्या 1921 आपका ऑप्शन में ही नहीं है? चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा विच पेयर is right. कह रहा कौन सा पेयर सही है? पहला ऑप्शन है नीलखोरी प्रोजेक्ट अल्बर्ट मेयर, दूसरा है Etawah pilot project Spencer Hatch, तीसरा है शांति निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर और गुड़गांव प्रोजेक्ट स्पेंसर हेच। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। तो कह रहा विच पेयर इज करेक्ट, कौन सा पेयर आपका करेक्ट है? जल्दी से बताओ क्या होगा इसका सही जवाब। चलिए जल्दी बताइए कब स्टार्ट किया गया था। चलिए क्या होगा सही जवाब, कौन सा इसमें प्रोजेक्ट जो है वो सही है? चलिए क्या है, कौन सा सही है? शांति निकेतन जो है वो आपका रविंद्रनाथ टैगोर ने स्टार्ट किया था, बाकी सब आपके गलत हैं। नीलखोरी प्रोजेक्ट जो है वो एस के डे ने स्टार्ट किया था। किसने? एस के डे ने। इटावा पायलट प्रोजेक्ट आपका किसने स्टार्ट किया था? अल्बर्ट मेयर ने स्टार्ट किया था। और गुड़गांव प्रोजेक्ट किसने स्टार्ट किया था? चलिए चलिए जल्दी से बताइए।
क्या होगा इसका सही जवाब? नीलखोरी प्रोजेक्ट जो था वो आपका किसने स्टार्ट किया था? नीलखोरी आपका एसकेडे ने, और शांति निकेतन जो आपका है वो आपका रविंद्रनाथ टैगोर ने स्टार्ट किया था। क्लियर है? चलिए क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा the ideal size of self help group. कह रहा सेल्फ हेल्प ग्रुप का आइडियल साइज क्या होता है? पांच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह दस से बीस, पच्चीस या फिर पंद्रह से तीस। कह रहा सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो आपका क्या होता है? चलिए सेल्फ हेल्प ग्रुप जो आपका होता है उसका सेल्फ हेल्प ग्रुप का क्या साइज होता है? चलिए क्या साइज होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप का? चलिए जल्दी से बताइए सेल्फ हेल्प ग्रुप का क्या साइज होता है, कितना मतलब जो स्वयं सहायता समूह जिसको बोलते हैं उसका साइज क्या होता है? चलिए कोई लिख रहा है दस से पच्चीस, क्या होगा सही जवाब, कितना होता है? चलिए क्या होगा, पंद्रह से लेकर तीस लोग जो होते हैं एक स्वयं सहायता समूह में पंद्रह से लेकर तीस लोगों का समूह हो सकता है। जो आइडियल साइज रखा जाता है वो पंद्रह से लेकर तीस लोगों का रखा जाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, कह रहा LLP intended to improve the economic condition of. कह रहा एलएलपी जो है वो किसके लिए इंटेंडेड था, यानी कि किसका इकोनॉमिक स्टेटस को इंप्रूव करने के लिए इंटेंडेड था, क्या था? चलिए किसका था, स्मॉल फार्मर्स का, मार्जिनल फार्मर्स का, या फिर लैंड लेस फार्मर का, या फिर ऑल ऑफ the above का, किसका था? कह रहा जो एलएलपी है आपका, एलएलपी का मतलब समझ रहे हैं आप, लैब टू लैंड प्रोग्राम की बात कर रहा है। कह रहा जो लैब टू लैंड प्रोग्राम था वो आपका क्या था, वो किससे यानी कि किसकी, किसका इकोनॉमिक स्टैंडर्ड को इंप्रूव करने के लिए आपका एलएलपी चलाया गया था, यानी कि लैब टू लैंड प्रोग्राम जो आपका था। Small farmers, marginal farmers, landless farmers या फिर आपका ऑल the above. चलिए किसके लिए था? चलिए किसके लिए था? बिल्कुल सही बात है, किसके लिए था? ऑल the above के लिए। किसके लिए? ऑल the above, यानी कि चाहे स्मॉल फार्मर्स हो, मार्जिनल फार्मर्स हो, इन दोनों के लिए तो था ही, साथ में जो लैंडलेस फार्मर्स थे उनके लिए भी लैब टू लैंड प्रोग्राम चलाया गया था ताकि जो उनका इकोनॉमिक स्टेटस है उसको इंप्रूव किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, करा ट्राइसेम वॉज लॉन्च्ड इन। करा ट्राइसेम आपका कब लॉन्च किया गया था? क्या ट्राइसेम आपका कब लॉन्च किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ सड़सठ में, इकहत्तर में या फिर उन्नीस सौ उन्नीस सौ क्या? 1979, उन्नीस सौ उन्यासी में। क्लियर है? चलिए उन्नीस सौ छप्पन, सड़सठ, इकहत्तर या फिर उन्यासी, किसमें स्टार्ट किया गया था ट्राइसेम? चलिए जल्दी से बताइए ट्राइसेम जो है आपका कब स्टार्ट किया गया था? चलिए कब स्टार्ट किया गया था ट्राइसेम? चलिए कब? 1979 को आपका ट्राइसेम स्टार्ट किया गया था। चलिए आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, कह रहा which is the principle of extension education. कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंसिपल होता है एक्सटेंशन एजुकेशन का? कह रहा है एक्सटेंशन एजुकेशन का कौन सा प्रिंसिपल होता है? चलिए जल्दी से बताइए, principle of grass root level organisation या फिर कोऑपरेशन एंड पीपल्स पार्टिसिपेशन या फिर इंडिजिनस नॉलेज या फिर आपका ऑल ऑफ the above. कह रहा एक्सटेंशन एजुकेशन का प्रिंसिपल क्या होता है? चलिए एक्सटेंशन एजुकेशन का प्रिंसिपल क्या होता है, यानी कि कौन से एक्सटेंशन एजुकेशन के प्रिंसिपल होते हैं। चलिए क्या प्रिंसिपल होंगे? Principle of grass root level organisation, cooperation and people's participation या फिर इंडिजिनस नॉलेज या फिर ऑल ऑफ the above. क्या होगा? चलिए क्या होगा? चलिए क्या होगा इसका सही जवाब दो, क्या होगा? चलिए क्या होगा? बिल्कुल सही बात है, इसका जो सही जवाब होगा क्या होगा? हाँ आप लोग ऑल का ऑप्शन बता रहे हैं तो हो सकता है कि ऑल वाला आपका सही हो, तो क्या सही होगा? ऑल ऑफ the above जो होता है वो सारे जो तीनों हैं वो तीनों प्रिंसिपल्स आपके होते हैं किसके? एक्सटेंशन एजुकेशन के। अगला क्वेश्चन है, कह रहा which is the first step of extension education process. कह रहा एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस के एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस का पहला स्टेप क्या होता है? यहाँ पे क्या लिखा है? फर्स्ट स्टेप लिखा है। कह रहा एक्सटेंशन एजुकेशन का फर्स्ट स्टेप क्या होता है? कौन सा होता है? Collection of fact, analysis of the situation, both A and B, या फिर डिसाइडिंग ऑन रियलिस्टिक ऑब्जेक्ट्स। क्या होगा? चलिए which is the first step of extension education process. कह रहा एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस का पहला स्टेप क्या होता है? चलिए क्या होता है? मुझे पूरी उम्मीद है कि 90% लोग जो हैं वो गलत जवाब देंगे। क्या करेंगे? 90% लोग जो हैं वो गलत जवाब देंगे। बिल्कुल मुझसे आप लिखवा लो कि आप इसका जवाब गलत दोगे, ठीक है। क्या 90% लोग जो हैं बिल्कुल इसका गलत जवाब देंगे। चलिए जिन्होंने पेड बैच में पढ़ा होगा, अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो फिर वो इसका सही जवाब दे पाएंगे, क्योंकि मैंने ये जो एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस का था मैंने बहुत कायदे से समझाया था। चलिए जल्दी से बताओ क्या होगा इसका सही जवाब। मैं थोड़ा सा वेट करूंगा, यहाँ पर आपके जवाब का इंतजार करूंगा। चलिए हाँ बिल्कुल सही बात है। देखो आरसी का जवाब आया है, सबसे पहली प्रोसेस होती है कलेक्शन ऑफ फैक्ट। क्या होता है? ये जो तीन यहाँ पर लिखे हैं, अगर हम बात करते कि एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस में कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं या निम्नलिखित में से कौन से स्टेप हैं, तो फिर ये आपके सारे सही हो जाते। लेकिन हमने यहाँ पर क्या लिखा है, फर्स्ट स्टेप की बात की है। तो जब भी एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोसेस स्टार्ट होती है तो सबसे पहला काम जो होता है वो होता है कलेक्शन ऑफ फैक्ट, यानी पर, यानी कि जो हम चीज़ शुरू करने वाले हैं उसका सबसे पहले फैक्ट को कलेक्ट करते हैं, तब हम सिचुएशन को एनालिसिस करते हैं। ठीक है, ऐसे करके हम धीरे-धीरे पांच ऑब्जेक्ट्स की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो फैक्ट, आ, आपका प्रोसेस होता है वो होता है कलेक्शन ऑफ फैक्ट, यानी कि जहां पे समस्या है उसका क्या करें, उसका हम पहले फैक्ट को इकट्ठा करें, उसके बाद हम उस सिचुएशन को एनालिसिस करेंगे। ठीक है, पहला आपका ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। फर्स्ट स्टेप हमेशा क्या होता है, कलेक्शन ऑफ फैक्ट होता है। चलिए ठीक है, ये आपकी टेस्ट सीरीज है। वाई चार सौ तैंतालीस एस कोड का इस्तेमाल करके आप टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं। आगे बात करते हैं, कह रहा the normal body temperature of cow, कह रहा काऊ का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर क्या होता है। चलिए, गाय का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर क्या होता है, 39.5 डिग्री सेंटीग्रेड, 32.5, 40.5 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर 38.5 डिग्री सेंटीग्रेड आपका होगा। चलिए, कह रहा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर काऊ का क्या होता है। चलिए क्या होगा, गाय का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर क्या होता है। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा। चलिए क्या होगा, तो क्या सही जवाब है, 38.5 डिग्री सेंटीग्रेड आपका होता है किसका, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा which is one of the best method of knowing about the age of cattle. कह रहा है कैटल की एज जानने के लिए सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है। कह रहा कैटल की एज जानने के लिए सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है, रिकॉर्ड का, या फिर शेप ऑफ एनिमल, या फिर टीथ ऑफ एनिमल, या फिर हॉर्न। कह रहा है किस मेथड से जो कैटल होती है उसका क्या करते हैं, एज का पता लगाते हैं, बेस्ट मेथड क्या होता है। चलिए क्या बेस्ट मेथड होता है कैटल की एज को पता लगाने के लिए, record, shape of animal, teeth of animal या फिर हॉर्न। चलिए क्या होगा सही जवाब, हाँ बिल्कुल सही बात है, टीथ जो होती है, टीथ ऑफ एनिमल, यानी कि टीथ से क्या करते हैं, दांतों से उसकी एज का पता लगाते हैं। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं, कह रहा method of marking in cattle is, कह रहा है कैटल में जो मार्किंग करते हैं उसमें कौन सा मेथड इस्तेमाल करते हैं, टैगिंग का, नॉचिंग का, टैटूइंग का या फिर आपका ऑल ऑफ द एबव। कह रहा है कि method of marking in cattle, कह रहा कैटल में मार्किंग का कौन सा मेथड इस्तेमाल करते हैं। चलिए कौन सा मेथड इस्तेमाल करेंगे, टैगिंग, नॉचिंग, टैटूइंग या फिर आपका ऑल ऑफ द एबव, कौन सा मेथड इस्तेमाल करते हैं। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। चलिए सही जवाब क्या होगा, ऑल ऑफ द एबव, यानी कि ये तीनों जो मेथड हैं वो तीनों मेथड इस्तेमाल किए जाते हैं मेथड ऑफ मार्किंग, यानी कि मार्क करने के लिए, चिन्ह लगाने के लिए तीनों मेथड का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा Jafarabadi is a breed of, कह रहा जाफराबादी किसकी ब्रीड होती है। चलिए कह रहा Jafarabadi is a breed of, Jafarabadi किसकी ब्रीड होती है, काऊ की, बफेलो की, पिग की, काऊ, बफेलो, पिग या फिर गोट। कह रहा काऊ, बफेलो, पिग या गोट किसकी ब्रीड होती है जाफराबादी। चलिए जल्दी बताइए किसकी ब्रीड होती है जाफराबादी, किसकी है? बिल्कुल सही बात है, बफेलो की होती है। किसकी होती है? बफेलो की ब्रीड होती है जाफराबादी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, चलो ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जिसमें हमने डिस्कशन किया, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके रहे होंगे। क्लास आपको कैसी लगी जल्दी से बताइए। दूसरी चीज मैंने आपको कल शाम को ही बताया था, मैं आप आज को फिर बता रहा हूं कि आपकी जो सेल है वो स्टार्ट है 77% के साथ, आपका डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है ऑल महापैक्स पर। आप कोई भी महापैक परचेज करना चाहें, ठीक है, कोई भी महापैक परचेज करना चाहें आप वाई चार सौ तैंतालीस ए कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। डबल वैलिडिटी ऑफर चल रही है और ये वैलिडिटी का जो ऑफर है आज ही है, आज शाम तक चलने वाला है। तो आज शाम तक चलने वाला, अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि बाद में फिर पूछते हैं आप लोग कि सर डबल वैलिडिटी कब आएगी, कब आएगी, ठीक है। तो आपको मालूम है कि प्राइस पहले से इंक्रीज हो चुका है। क्या हो चुका है? प्राइस आपके पहले से इंक्रीज हो चुके हैं। तो अभी आपको प्राइस में भी डिस्काउंट मिल रहा है और साथ ही साथ आपको क्या मिल रहा है, डबल वैलिडिटी ऑफर भी मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली वेबसाइट पर जाना है। जैसे आप जाएंगे, ठीक है, क्या करेंगे, जैसे आप जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे ये आपको डबल वैलिडिटी यहाँ पर शो कर रहा है। क्लियर है? चलिए क्या कर रहा है, यहाँ पर आपको इकतीस हजार दिखा रहा है। इकतीस हजार आपको नहीं पे करना है, आपको सिंपली क्या करना है, सिंपली आपको वाई चार सौ तैंतालीस ए, वाई फोर फोर थ्री और ए कूपन कोड जैसे ही आप लगाएंगे यहाँ पर देखिए आपका जो प्राइस है वो सिक्स थ्री डबल नाइन का है। दूसरी चीज़ क्या है कि अगर आप इसको वेबसाइट के अलावा अगर आप इसको अड्डा 247 के मोबाइल ऐप से डाउनलोड करेंगे, मोबाइल ऐप से परचेज करेंगे तो इसमें आपको सौ दो सौ रुपये और ऑफ मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको यूज़ कॉइन का ऑप्शन मिलता है, तो कॉइन लगाकर आपको और ही सस्ता पड़ने वाला है। साथ ही साथ ही आपको बारह प्लस बारह चौबीस महीने के लिए मिलना है। दूसरी चीज़, आप एक बार इन्वेस्ट कर लोगे तो आपको फिर बार बार रोने की जरूरत नहीं है। वैसे आप अलग अलग बैच परचेज करते हो कि आप एफसीआई खरीद रहे हो, फिर आप इफ्को खरीद रहे हो, फिर आप क्या बोलते हैं कि ठीक है, फिर आप अलग अलग चीज़ों को खरीद रहे हैं, तो उसमें आपको क्या होता है, बहुत सारे अलग अलग पैसे देने पड़ते हैं। इसमें आपको सारी चीज़ें मिलती हैं। क्या क्या मिलने वाला है सिक्स थ्री डबल नाइन में आपको मिलेगा क्या क्या, आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट मिलेंगे, वीडियो क्लासेस मिलेंगी, ई बुक्स मिलेंगी और साथ ही साथ लाइव क्लासेस मिलेंगी। जो भी आपके बैच चल रहे हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलने वाली हैं। इतने सारे वीडियोस आपको, इतनी सारी लाइव क्लासेस जो भी हैं, चाहे वो आईसीआर का हो, एफसीआई का हो, कुछ भी हो, जो सारा कुछ आपको महापैक में ही मिलने वाला है। अगर आप आईबीपीएस के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं, इनरोल कर रहे हैं, तो आप उसके लिए भी इसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अलग से आईबीपीएस के लिए अगर आप तीन हज़ार चार हज़ार रुपये दे रहे हैं तो वो आपका एक साल के लिए ही वैलिड रहेगा, ठीक है। हम तो कहते हैं कि आपका पहली बार में इतनी जम के मेहनत कर लो कि पहली बार में ही आपका निकल जाए, दोबारा का आपको मेहनत करने की जरूरत ही ना पड़े। लेकिन अगर मान लो ऐसा नहीं हो पाता है तो क्या करते हैं, तो फिर आप महापैक अगर लिए हैं तो फिर आपको दोबारा इन्वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो आप उसी में अपना आराम से पढ़ते रहिए। चौबीस महीने के लिए पढ़िए, आपका सिलेक्शन हो जाए, आपका छोटा भाई हो उसको पढ़ाइए, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। क्या है, अपने फ़ोन में ही आपको चलाना है तो आप अपने छोटे भाई को पढ़वाओ, तो एक साथ आपको बहुत सारी चीज़ें क्या होंगी, मिलने वाली है। चलिए चलिए क्लियर है। तो यहाँ पे आपको एक बार जाइए, देखिए क्या क्या सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। जितने एग्जाम्स के नाम यहाँ पर लिखे हैं वो सारे एग्जाम्स आपको मिलने वाले हैं। तो अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं एनरोल करने के लिए तो आप क्या कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। एफसीआई का भी आपका बैच स्टार्ट हो गया है, तो एफसीआई का ये टेक्निकल वाला बैच है। जैसे ही आप ए कोड लगाएंगे इसमें, तो ए कोड में यहाँ पर भी आपको ढेर सारा ऑफ मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है, ढेर सारा ऑफ मिलने वाला है। जैसे ही आप ए कोड लगाएंगे तो यहाँ पर भी देखेंगे इसका प्राइस भी क्या हो गया है, डाउन हो गया है। आज आपका 80% ऑफ चल रहा है, ठीक है। महापैक पर डबल वैलिडिटी चल रही है और जो नॉर्मल बैचेज हैं आपके उसमें आपका 80% ऑफ है। तो ये आपका टू सेवन डबल नाइन यानी कि अट्ठाईस सौ रुपये का है। और अगर आप एप्लीकेशन से जाएंगे तो वहाँ पर आपको सौ दो सौ और ऑफ मिलेगा। तो आप बेहतर है अगर आपने अड्डा 247 का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है तो आप लोग एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें। साथ ही साथ कूपन कोड क्या लगाएं, वाई चार सौ तैंतालीस और ए, ए जरूर ध्यान रखें, क्योंकि अगर ए कोड आप नहीं लगाएंगे तो फिर क्या हो जाएगा, तो फिर आपको नॉर्मल प्राइस पे करना पड़ेगा। तो ए कोड जरूर लगाएं, क्या, वाई चार सौ तैंतालीस। यहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें मिल रही हैं, क्लियर है। यहाँ पर आपको बारह महीने की एफसीआई की वैलिडिटी मिल रही है। चाहे आप IBPS AFO की बात कर लें, किसकी, एएफओ की बात करें, एएफओ में भी देखो महापैक है, अगर आप महापैक लेते हैं तो एएफओ का बैच आपको उसी में मिलेगा, तो तो फिर बैच आपको लेने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर अगर आप इसमें जाएंगे तो इसमें भी आपका ए कोड है, ए कोड आपका एक्टिव है, तो वाई फोर फोर थ्री और ए कोड ऐसे आप लगाएंगे तो यहाँ पर भी आपको वैसे छत्तीस सौ का था, अब ये आपका कितने का है, अब ये आपका थ्री वन डबल नाइन का है। अगर आप इसको एप्लीकेशन पर जाएंगे तो वहाँ पर और कम मिलेगा। तो अगर आप सोच रहे हैं तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं, आप इनरोल कर सकते हैं। आपके लिए इससे अच्छा मौका दोबारा फिर नहीं मिलने वाला है। फिर ये ऑफर कब आएगा, डबल वैलिडिटी कब आएगी पता नहीं, तो इससे बढ़िया है कि आप लोग क्या कर सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं इन बैचेस में। अगर आपको लगता है, आपको ज़रूरत है कि आपकी चीज़ें, आपकी तैयारी और अच्छे ढंग से हो और फास्ट हो, तो फिर हम इसमें इनरोल कर सकते हैं। कूपन कोड क्या लगाना है, you coupon code लगाना है वाई चार सौ तैंतालीस ए, यानी कि Y four four three A code लगाना, तभी आपको डिस्काउंट अच्छा मिलेगा। तो अब हम इजाज़त चाहेंगे, मिलेंगे फिर अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।